ये है INDIAFIRST कम्युनिकेशन और आप देख रहे हैं PUBLIC FIRST, सर्वदा भारतीय।
मध्य प्रदेश विधानसभा का बजट सत्र के पहले दिन ही कांग्रेस ने जबरदस्त प्रदर्शन किया। विधायक जीतू पटवारी और विधायक कुणाल चौधरी यहां पर हल लेकर पहुंचे हैं और कहीं ना कहीं शुरुआत में ही कांग्रेस ने अपने तेवर से साफ कर दिया कि ये बजट सत्र बेहद हंगामेदार रहने वाला है। हमारे साथ कांग्रेस विधायक कुणाल चौधरी जी मौजूद हैं। कुणाल जी, किन विषयों को लेकर आपने प्रदर्शन किया?
देखिए, प्रदर्शन और हंगामा नहीं, इस सोई हुई सरकार को नींद से जगाने की बात है कि वो किसान जिसकी लागत आधी कर दे की कही थी, आपने डीजल के भाव बढ़ा दिए, आपने खाद के भाव बढ़ा दिए, आपने दवाई के, बीज के, हर जो चीज खेती किसाने में लगती है उसके भाव बढ़ा दिए और आधी करने की जगह तिगुनी उसकी कर दी। वहां पे जब लागत के बाद इन्होंने कहा था कि जो कीमत है उनको दुगनी कर देंगे, और जब पूर्व मुख्यमंत्री थे शिवराज जी सीधे कहते थे गेहूं तो छोड़ो, इसकी मिट्टी इक्कीस सौ रुपये कुंटल खरीदने का काम करूंगा। आज जब किसान का गेहूं बत्तीस सौ रुपए कुंटल बिक रहा था तो पूरे मार्केट में वो गेहूं जो सरकारी रखा हुआ था उसको मार्केट में देने का काम कर दिया। और जब गेहूं की गरीबों को देना था उसकी जगह ये मिलरों से साजिश करके चावल बांट रहे थे। और इस साजिशन के तहत अब जब गेहूं आता जा रहा है तो आज किसान का गेहूं फिर दो हजार रुपए कुंटल हो गया। स्पष्ट है कि किसान की लागत तीन गुना बढ़ गई है, किसान की कीमतें बढ़े और कम से कम अभी क्योंकि बत्तीस सौ रुपए कुंटल गेहूं बिक रहा था, तीन हजार रुपए कुंटल गेहूं को सरकार खरीदने का काम करे। सोई सोई सरकार को जगाने के लिए हम किसानों के हक और अधिकार की बात करने आए हैं।
राज्यपाल का अभिभाषण हुआ है, सरकार दावा कर रही है कि उन्होंने किसानों के लिए बहुत कुछ किया है और तमाम खेती को लाभ का धंधा बनाया है।
देखिए, मेरी सरकार सिर्फ भाषण दे रही है, ना तो गरीब को राशन दे रही है, ना गेहूं दे रही है, ना किसान को राहत दे रही है, ना रोज नौजवान को रोजगार दे रही है। सिर्फ भाषण, भाषण और भाषण का शासन, झूठ और फरेब का जिस तरह का पुलिंदा मैंने देखा कि कहीं ना कहीं जब कहा गया कि लाडली लक्ष्मी योजना को पुनः चालू करा, मेरा चुनौती है, आज ही मेरे Facebook पे आया, चार साल पहले कांग्रेस की सरकार में लोगों को तीर्थ दर्शन पे भेजा जा रहा था, तो फिर किसने इसको बंद करने का काम किया? ये किसानों की आय दुगनी करने के कितने साल के वादे जो दो हज़ार सोलह में कहा था कि बाईस में दो हज़ार लागत तो आधी कर देंगे और कीमतें दुगनी। आज लागत और कीमतों के बारे में बात क्यों करनी करते? बिजली के बिलों के बारे में बात क्यों नहीं करते? महंगाई के ऊपर बात क्यों नहीं करते? बेरोजगारी के ऊपर सिर्फ भाषण, भाषण, भाषण। ये भाषण के शासन से नहीं होगा। ये कहते अमृतकाल, अरे अमृतकाल था कि मृत काल था, ये समझ में नहीं आ रहा। मध्य प्रदेश के अंदर लोगों ने लोगों को मरते देखा, रोज बेरोजगारी चरम पे जा रही है, रोज लोग आत्महत्या कर रहे हैं, किसान प्रताड़ित है और इन्हें अमृतकाल दिख रहा है। जो बेरोजगार हो ये अमृतकाल होता है, ये अमृतकाल नहीं, ये मृतकाल इस बीजेपी की सरकार में चल रहा है।
गेहूं की कीमत को लेकर भी आपने जो है मुद्दा उठाया।
देखिए, स्पष्ट है, ये गेहूं तो महत्वपूर्ण है।
आज किसान की हालत देखो, उसकी बेटियों की शादी के लिए कैसे कर्ज ले रहा, कैसे कर्जे में घर बना रहा है। स्पष्ट है हमारी मांग है, आपने बिजली, सोर्स, पानी और सब महंगा कर दिया है, हमारी लागत ब-, बढ़ गई है तो हमारी कीमतें क्यों नहीं बढ़ रही है? सरकार को किसान के गेहूं की कीमतें बढ़ाना पड़ेगी।
सरकार को किसान के गेहूं की कीमत बढ़ानी होगी। कांग्रेस विधायक कुणाल चौधरी साफ तौर पर आप देख सकते हैं कि जो एग्रेशन है उनका साफ तौर पर कहना है कि किसानों के मुद्दे पर सरकार पूरी तरह से फेल हुई है। राज्यपाल के अभिभाषण को पूरी तरह से उन्होंने भाषण कहा है और कांग्रेस के इन तेवरों से साफ है कि ये जो चुनावी साल है और उसका जो बजट सत्र है, निश्चित तौर पर यहाँ पर काफ़ी कुछ देखने को मिल सकता है। कैमरामैन यशवंत के साथ आशुतोष, PUBLIC FIRSTNEWS, भोपाल।
ये है INDIFIRST कम्युनिकेशन और आप देख रहे हैं PUBLIC FIRST, सर्वदा भारतीय।